हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं लिमिट्स एंड डेरिवेटिव का एग्जांपल नंबर सिक्स देखते हैं क्या है। Find the derivative of the function f x equal to this at x equal to minus one. हमें इस फंक्शन का डेरिवेटिव निकालना है कब, x equal to minus one पे। Also prove that this equal to zero, और ये भी हमें प्रूव करना है कि ये जो है जीरो के इक्वल होगा। तो कैसे करना है ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले देखो बच्चों, फंक्शन क्या दे रखा है, f x equal to two x square plus three x minus five, ये दे रखा है। हमें इसका डेरिवेटिव निकालना है। अब डेरिवेटिव निकालने का फॉर्मूला देखो क्या होता है। अगर मान लो हमें फंक्शन दे रखा है x की पावर n की फॉर्म में, कोई फंक्शन है f x equal to x की पावर n, derivative क्या होता है इसका, n x की पावर n minus one. जो भी पावर हो वो आगे आ जाती है और पावर में से एक के सबट्रैक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहां पे इसका डेरिवेटिव निकाल लेते हैं f dash x. If f dash x का मतलब भी क्या होता है, डेरिवेटिव। तो क्या होगा, यहाँ पे टू है इन टू, पावर आगे आ जाएगी टू, एक्स की पावर एक पावर घट जाएगी, टू में से बन गया वन, प्लस में यहाँ पे थ्री है, एक्स के ऊपर वन है, एक्स के आगे वन आया तो थ्री इंटू वन और एक्स की पावर वन माइनस वन क्या हो गया जीरो, माइनस फाइव क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव होता है बच्चों जीरो, ये चीज आपको पता है। एफ डैश एक्स क्या आ गया मेरा, two into two four x plus में थ्री इंटू वन थ्री और एक्स की पावर जीरो की कितना होगा वन, तो one into three into three three आ गया। ये हो गया मेरा डेरिवेटिव। अब अगर आपको डेरिवेटिव नहीं पता है तो एक बार इस वीडियो का इंट्रोडक्शन जरूर देखिए, इस चैप्टर का सॉरी, तो तभी आपको समझ में आएगा। डायरेक्टली यहां पे जंप करके आए हैं तो नहीं आएगा आपको डेरिवेटिव समझ में, ठीक है। तो एफ डैश एक्स आ गया मेरे पास फोर एक्स प्लस थ्री, हमें at x equal to minus one पे इसकी वैल्यू निकालनी है। तो क्या करेंगे, f dash minus one is equal to four into minus one plus three. तो कितना आ गया यहाँ पे देखते हैं, माइनस वन से मल्टीप्लाई की माइनस फोर प्लस थ्री, क्या आंसर आ गया minus one. This is the answer, इसका आंसर आया है ये। अब हमें प्रूव क्या करना है, to prove f dash zero plus में thrice of f dash minus one equal to zero, ये और प्रूव करना है, ठीक है। तो यहां पे देखो मुझे एफ डैश जीरो की वैल्यू चाहिए, एफ डैश माइनस वन तो मेरा आ चुका, एफ डैश जीरो कैसे निकलेगा, यहां पे जीरो पुट करके देखेंगे। तो यहां पे हमारे पास फंक्शन क्या था, तो यहां पे साइड में निकाल लेते हैं, f dash zero is equal to क्या हो जाएगा फोर इंटू जीरो प्लस थ्री, तो एफ डैश जीरो कितना आ गया बच्चों मेरा थ्री आ गया। तो यहाँ पे पुट कर देंगे थ्री प्लस में three of f dash minus one कितना आया था minus one is equal to zero, तो three minus three is equal to zero आ गया या नहीं आ गया, तो जीरो इक्वल टू जीरो, तो हेंस प्रूव्ड। बस ये काम करना था, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम हो तो स्क्रीनशॉट लो और व्हाट्सएप कर दो, जल्दी से जल्दी आपका एज सुन एज पॉसिबल होगा मैं रिप्लाई कर दूंगा। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students for watching NexaClasses.